दोस्तों, ये हमने ब्राउन कलर की plywood पर पॉलिश की है और एक रेड कलर की भी पॉलिश की है। सारी जानकारी इस वीडियो में मिल जाएगी। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारे पास है plywood का एक छोटा सा पीस। आप किसी भी चीज़ के ऊपर कर सकते हैं जो कि plywood का बना हुआ हो, और यह बिल्कुल नॉर्मल सा प्रोसेस होगा। इसमें आपको कोई भी ज़्यादा कारीगरी की ज़रूरत नहीं है और आप यह घर पे भी कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि plywood पर wood grain बनाकर उस पर पॉलिश कैसे की जाती है। स्टेप बाय स्टेप सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो सबसे पहले इसकी करनी है हमें सैंडिंग। सैंडिंग करने के लिए हमें चाहिए 80 नंबर या फिर 100 नंबर का पटे वाला रेगमाल, और इसको अच्छी तरह दबा के हम रगड़ देंगे ताकि कहीं पर ऊंचा नीचा हो तो पूरा बराबर हो जाए। ये plywood है, आप चाहें तो प्लाई बोर्ड पे भी इसी प्रोसेस से पॉलिश कर सकते हैं। उसके बाद में मारना है हमें इस पर प्राइमर। प्राइमर में हम इसमें यूज करने वाले हैं वाटर बेस्ड वॉल प्राइमर का इस्तेमाल करने वाले हैं। बाकी आप चाहें तो वुड प्राइमर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए इंटीरियर वॉल प्राइमर है, ये हमारे पास पड़ा हुआ था तो हम इसी का इसमें इस्तेमाल करेंगे। इस तरीके से पॉलिश आप दरवाजे पे भी कर सकते हैं जो कि plywood का बना हुआ हो। अगर आपको पॉलिश वाली लुक देनी है तो उस पर भी कर सकते हैं। अगर बेड वगैरह के ऊपर करना है आपको तो बेड पे भी कर सकते हैं। सभी जगह पे यह पॉलिश हो जाएगी और इसमें खर्चा भी ज़्यादा नहीं होगा, बिल्कुल नॉर्मल सा खर्चा होगा इस पॉलिश को करने में। तो प्राइमर हमें लगा देना है। ये हम वाटर बेस्ड प्राइमर यूज कर रहे हैं, आप अपने हिसाब से इस्तेमाल कर सकते हैं जो भी प्राइमर आपको यूज करना हो। प्राइमर का हमें एक कोट ही लगाना है। प्राइमर करने के बाद में इसको सूखने के लिए छोड़ देना है एक दो घंटे। सूखने के बाद में इसकी करनी है हमें सैंडिंग, और सैंडिंग करने के बाद में इसकी हमें करनी है फिलिंग। फिलिंग करने के लिए हम इसमें इस्तेमाल कर रहे हैं वुड फिलर का, एशियन पेंट्स के टीक कलर के वुड फिलर का। बाकी आप चाहें तो चाक मिट्टी में पेंट मिक्स करके भी इस तरीके से पुट्टी बना के आप खींच सकते हैं। ये वुड फिलर है तो ये चाक मिट्टी के मुकाबले ज़्यादा मजबूत होगा, बाकी आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। इसके हमें एक या दो कोट करने होते हैं ताकि लकड़ी की नस पूरी भर जाए। पुट्टी करने के बाद में इसको सूखने के लिए छोड़ना है एक आधा घंटा, और उसके बाद में इसकी करनी है हमें सैंडिंग। ये देखिए पुट्टी सूख चुकी है, अभी हम सैंडिंग करेंगे। सैंडिंग करने के लिए हम इसमें 220 नंबर या फिर 150 नंबर के वाटरप्रूफ रेगमाल का इस्तेमाल करेंगे और अच्छी तरह दबा के लगा देना है ताकि कहीं पर ऊंचा नीचा ना रहे। बाद में आप चाहें तो इस पर प्राइमर का एक कोट और मार सकते हैं, नहीं तो आप डायरेक्ट पेंट भी इसके ऊपर अप्लाई कर सकते हैं। ये देखिए प्राइमर है, वुड प्राइमर जो हमने पहले इस्तेमाल किया था उसी का एक कोट और लगा दे रहे हैं इसके ऊपर हम।
और फिर हमें इस पर करना है पेंट। पेंट में हम इस्तेमाल करेंगे गोल्डन ब्राउन इनेमल पेंट का। ये देखिए इस तरीके से ये हम बिल्कुल पतला सा लगा रहे हैं, पानी की तरह लगा रहे हैं, क्योंकि हमें इस पर रेशा बनाना है और बेस हमारा तैयार हो चुका है। खाली हम कलर देने के लिए इसका प्रयोग कर रहे हैं। इस पेंट को पतला करने के लिए इसमें तारपीन का तेल मिक्स होता है। ये गोल्डन ब्राउन इनेमल पेंट है, गोल्डन ब्राउन इनेमल पेंट। एक दो कोट इस तरीके से लगा देंगे, पतला पतला बिल्कुल। और उसके बाद में हमें बनाना है इस पर रेशा। रेशा बनाने के लिए हम इसमें इस्तेमाल करेंगे ब्लैक इनेमल पेंट का। बाकी आप चाहें तो ब्राउन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए, आप हाथ से भी रेशा बना सकते हैं या फिर टूल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं रेशा बनाने के लिए। ये ब्लैक इनेमल पेंट से हम रेशा बना रहे हैं और ब्लैक इनेमल पेंट को पतला करने के लिए तारपीन का तेल मिक्स होता है। एक लीटर में लगभग आधा लीटर पड़ेगा, क्योंकि ज़्यादा पतला करना होता है हमें रेशा बनाने के लिए। रेशे जैसे आपको चाहिए हो पतले मोटे, उस हिसाब से आप रेशा बना सकते हैं। ये देखिए अभी हमारा रेशा बन के तैयार है। अभी इसको हम सूखने देते हैं दो तीन घंटे। सूखने के बाद में इसका हम कलर सेट करेंगे। इसको हम ब्राउन टोन पे लेके आएंगे। बाकी आप चाहें तो इसी तरीके से इसको फिनिश कर सकते हैं। देखिए अभी सूख चुका है पूरा। अब हम इस पर ब्राउन इनेमल पेंट से हल्का सा स्प्रे करेंगे ताकि इसकी लुक देखने में बढ़िया हो जाए और इसमें कलर भी चेंज हो जाएगा। जैसे हमारी अभी ब्लैक टोन दिख रही है तो हम ब्राउन का मारेंगे तो इसकी लुक ब्राउन हो जाएगी। बाकी अगर आपको रेड करना है तो आप रेड भी कर सकते हैं, जो हमने वीडियो में दिखाया है। रेड की वीडियो हमारे चैनल पे अपलोड है, अगर आपको देखनी है तो आप डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए, वहाँ पर मैं लिंक दे दूँगा उस वीडियो का कि plywood पर रेड कलर की पॉलिश कैसे की जाती है। ये देखिए इस तरीके से इसका हल्का सा स्प्रे कर देंगे ब्राउन पेंट का, तो इसकी लुक ब्राउन हो जाएगी। टॉप कोट में हम इस पर इस्तेमाल करेंगे टचवुड ग्लोसी का, वन के पी यू का टचवुड ग्लोसी। इसको आप चाहे तो स्प्रे गन से भी मार सकते हैं, कपड़े से भी मार सकते हैं, या फिर आप ब्रश से भी मार सकते हैं। इसको सूखने के लिए कम से कम पाँच सात घंटे चाहिए होते हैं। अगर आपको डबल कोट लगाना है तो डबल कोट भी मार सकते हैं। जब ये सूख जाएगा तो स्प्रे से थोड़ी सी बढ़िया फिनिशिंग आ जाती है। बाकी आप चाहें तो हाथ से भी कर सकते हैं और ब्रश से भी मार सकते हैं। एक कोट करने के बाद में अगर आपको लगे कि अच्छी फिनिशिंग नहीं है तो आप इसकी सैंडिंग करके सूखने के बाद में इस पर आप डबल कोट भी अप्लाई कर सकते हैं। बस आपको इसको बचा के रखना है जब तक कि सूख नहीं जाता है डस्ट वगैरह से, नहीं तो इस पर दाने वगैरह पड़ जाते हैं। देखिए हमारी एक कोट में इस तरह की फिनिशिंग हो गई है और हमारा ये बिल्कुल फिनिश हो चुका है। हम इस पर डबल कोट नहीं करने वाले हैं। बाकी आप अपने हिसाब से इसको कर सकते हैं। डबल लगाना है तो डबल लगा सकते हैं, नहीं तो ऐसे भी छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसी तरह की और जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.